मेरे पति विदेश में रहते थे। इस बीच मुझे रोहित से मोहब्बत हो गई। हम दोनों लिव इन में रहने लगे। पति के बाहर रहने की वजह से कोई रोक टोक नहीं थी, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। इस बीच तीन महीने पहले बकरीद पर पति सऊदी अरब से वापस घर आ गई। उन्होंने मायके से मुझे ससुराल बुला लिया। हर बार की तरह हमने सोचा था कि जल्दी ही वह विदेश चले जाएंगे, लेकिन इस बार ज्यादा दिनों तक रह गए। हम दोनों की फोन पर बातचीत हुआ करती थी, पर हम मिल नहीं पा रहे थे। हम बेकरार थे मिलने के लिए, इसलिए मैंने अपने पति को ही रास्ते से हटाने का प्लान बना लिया। ये बयान उस बेरहम बीवी का है जिसने सऊदी अरब से लौटे अपने शौहर की बड़े ही बेरहमी के साथ हत्या करवा दी। दरअसल मामला बिहार के मोतिहारी का है। आरोपी महिला का नाम नाजिनी खातून है, जिसे पुलिस ने उसके पति आफ्ताब आलम की हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया है। वहीं नाजिनी के शादीशुदा प्रेमी रोहित को पुलिस वारदात वाले दिन यानी चार अगस्त को ही गिरफ्तार कर चुकी है। दरअसल घोड़ासहन थाना क्षेत्र के रहने वाले आफ्ताब आलम की बीते चार अगस्त को चाकुओं से गोदकर और ईंट पत्थर से चेहरा कूचकर बड़े ही बेरहमी से हत्या कर दी गई। स्कॉर्पियो से चार लोग उसके शव को फेंक कर भाग रहे थे, तभी गांव के लोगों ने एक को पकड़ लिया था। पकड़ा गया आरोपी आफ्ताब की पत्नी नाजिनी का प्रेमी रोहित ही था। नाजिनी खातून की आफ्ताब आलम से दस साल पहले शादी हुई थी। शादी के बाद उसका पति तीन से चार सालों तक बाहर रहता था। बीच-बीच में दो तीन महीने के लिए आता था। इस बीच चार साल पहले एक नंबर से मिस्ड कॉल आया। इसके बाद फोन पर उस युवक से नाजिनी की बातें होने लगी। धीरे-धीरे मामला लिव इन रिलेशन तक पहुंच गया। पति के बाहर होने की वजह से कोई रोक टोक नहीं थी, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। पति के लौटने के बाद दोनों को मिलने में परेशानी हो रही थी। वारदात से एक महीने पहले नाजिनी अपने घर से भागकर चिरिया अपने किसी रिश्तेदार के घर चली गई। वहां प्रेमी रोहित भी पहुंचा। दोनों ने शादी की प्लानिंग की और फैसला हुआ कि पहले आफ्ताब को रास्ते से हटाया जाएगा और फिर शादी करेंगे। इसके बाद वह अगले दिन अपने घर आ गई। वारदात से बीस दिन पहले प्लान के तहत रोहित ने फोन करके उसको बताया कि पुलिस की पकड़ में न आए, इसके लिए फोन पर बात करना बंद करना पड़ेगा। प्लान के तहत चार अगस्त को रोहित अपने दोस्तों के साथ आफ्ताब के घर पहुंचा और स्कॉर्पियो से उसे लेकर घूमने निकल गया। इसके बाद घर से करीब एक किलोमीटर दूर ले जाकर घोड़ासहन थाना क्षेत्र के बहगा बैंक टोला में चाकुओं से गोद कर उसकी हत्या कर दी। इसके बाद ईंट से उसका शव कूच कर बाहर फेंक दिया। हालांकि इस बीच ग्रामीण जमा हो गए और उसको पकड़ लिया। उसकी पिटाई के दौरान बाकी दोस्त भाग गए। ग्रामीणों ने फिर इसकी सूचना पुलिस को दी और आरोपी को पुलिस के हवाले कर दिया। वहीं पति की मौत के बाद पत्नी वापस अपने मायके चली गई। इस काम के लिए नाजिनी खातून ने अपने प्रेमी को तीन लाख रुपए के गहने भी दिए थे। इसके बाद प्लानिंग के तहत नेपाल जाकर दोनों शादी करने वाले थे। इस मामले में सिकरहना एसडीओपी अशोक कुमार ने बताया कि जब इस मामले की गहनता से जांच पड़ताल हुई तो पता चला कि आफ्ताब की पत्नी ने ही उसकी हत्या कराई थी। रोहित ने वारदात में शामिल होने को लेकर जिन लोगों के नाम लिए हैं, फिलहाल उसकी भी जांच चल रही है।